शालिमार आइस क्रीम पार्लर और बेकर्स एगलेस केक्स आर अवेलेबल हीर नियर टू टाउन पोली स्टेशन महभूब नगर श्री चेतनिया डिगरी और पीजी कॉलेज इंविशन सार ओपन तिमना कॉंप्लिक्स रैचुर रोड महभूब नगर असलाम अलेकुम नाजरीन मेट्रो नियूस अपडेट्स में आपका इस्तक्बाल है आए पढ़ते हैं आज की ताजा खबर पर शहर महभूब नगर खल्प में वाके हाजी गफार पेट्रोल पंप के अखावी हिस्से में वाके अर्दो घर को मिस्मार करकर शादी खानी की तामीर का मुस्लिम तन्जीमों वसमाजी खाइदी ने किया मतालिबा तफसलात के मताविख एड़ अधा के एक दिन खबल यानी 28 जून को मुखामी रियास्ती वजीर बरायाबकारी डॉक्टर वीश्री निवास गौर ने एड़ गा वक्फ रह्मानिया की अराजी पर एक करूर रुपों की लागत से शादी खानी की तामीर का संगे बुनियाद रखा इन खाईदी ने शादी खानी की तामीर की सलसले में एड़गा कमीटी और मुखामी रियास्ती वजी डॉक्टर विश्री निवास गौर को इस जानब मतवज्जू करवाया के अरसे दरास से महबूब नगर शहर के खल्ब में वागए हाजी घफार पेट्रोल पंप के अखावी हिस्से में मुसल्मानों के लिए मुखतस किया गया अर्दो शादी खाने की इमारत मौचूद है जो के बोसीदा हो चुकी है इन खाईदीन और अवामी तन्जीमों ने मुतालिबा किया कि इस बोसीदा इमारत को मिस्मार करकर शादी खाना तामीर करे ताकि मुसल्मानों के गरीब अफराद इस शादी खाने से फाइदा उठा सके इन खाईदीन ने कहा कि अगर इदगा वक्फ रह्मानिया में शादी खाना तामीर किया जाता है तो मुसल्मान इस से भर पूर फाइदा नहीं उठा सकते और मुस्तक्बिल में नमाज इद की मौकों पर मुसलियों के लिए जगा ना काफी होगी लहाजा इदगा कमीटी और मुकामी वजीर इस जानब तवज्जू करते हुए खाउम के फाइदे के लिए शादी खाना उर्दु घर की अराजी पर तामीर करे जो के शहर के बीचों बीच रहे इस सिल्सले में अवामी तन्जीमों अलिमाए मशायख और सियासी वसमाजी खायदीन का अन खरीब एक मशावराती इजलास तलब किया गया इस दिमन में बैतल खायर फाउंडेशन के सदर मुहमद तखी अद्दीन, मिर्शुएब अली, मसी, अब्दुर्रह्मान, आमिर सुहिल के अलावा दिकर मौचू थे असलाम आले कुम रहमतुलाहिव वर्कातों, मेरे भाईों, बुज़गर दोस्तों, अम्मित के आप सब खेरे से होंगे, आज हम सब का यहां पर जमा होने का यहां आने का मकसद बस यही है, कि आपने ईद्द के दिन सुना, कि इद्द का वक्फ रहमानिया में, किस तरह से जमेदारों ने जो नाजबा बाते हैं, नाजबा अपने हकुम जारी किये, कि इद्द का की जमीन, इद्द का की जमीन पर वक्फ रहमानिया की जमीन पर फंशन हल बनाने की बात किये, तो वरहाल उस वक्त से हम उसके खिलाफ हैं, तकरीबन खुद हमी नहीं, खुद बैतल बारी कर रहें कि उस मुखाम पर कोई चीज नहीं बन सकती सिवाए मस्धिद के वो वक्फ रहमानिया का जो मन्शक है यानि के उसका जो बालास है उसी में भी यह चीज नहीं है कि वहाँ पर कोई चीज हम बना सकते तो बरहाल वहां के जिंच आडाारां जो काम कर से जो है उस जगे को बचाने की कोशिश कर रहे हैं वहाँ पर अगर फंशन हाल बन गया तो वह जगे हमारे उसमें रहती ने तो खब्जा हो जा रही है अगर आपको इतना ही खब्जे रोकने का अगर आपको शौक है तो मेरे भी आप लोग जाईए सेवनटी सेवनटी एट पर वहाँ पर आप जाके फंशन हाल बनवाईए या फिर नौपेट रोड पर जो है ना जो जो जमीन दी गई है मुसल्मानों को जो मैं समझता हूँ कि खरीबन छेक कर है वहाँ पर खब्जे हो रहे हैं वहाँ पर आप जाके रोकिए अगर हम इसी तरह से खब्जे हो रहे हैं इस नाम पर रोकते हुए हम जमीन देते जाए लोगों को तो आने वाले दिनों में कुछ भी जमीन कुछ भी इदगा मुसल्मानों को नही रहेंगा और जम्मेदारों को वक्षवकमिटी, इद्गा कमिटी के जम्मेदारों को इस बात का इल्म होना चाहिए कि मेरे भज़ आज आप देख रहें, तमाम मसाजीदों में नमाजे होने के बावजोद एदुलाजा हो या एदुलफितर की इसके बावजूद भी इदगा सरों के समंदर से बढ़ जा रहा याना कि जगे ने हो रही आपको मालूम है अगर ऐसी हम जमीन देते चले जाएं तो फिर आने वाले दिनों में जगे कम बढ़ जाएंगी इदगा के लिए तो बरहाल हम सबका यही मतालिबा है कि उस काम को वह चाया जा सके इसलिए हम यह चीज़ बना रहें मेरे वह एक चीज़ आप लोग समझीए एक बार रेविन्यू को जब वह जमीन चले गए अलाट हो गई ना तो वह गौर्णरमेंट लाइन हो गई जिस तरह से आज हम उर्दुगर में खड़े वे हैं उर्दुगर दस साल च आ रहा हूँ यहां पर हमारा किसी से भी शक्सियती कोई मेरे भई हमारे को किसी से कोई तकलिफ नहीं है हम किसी की शक्सियती हम किसी से कोई हम बाहर रखने वाले नहीं है यह हमारा मुतालिबा की बात आई तो हम बस बात कर रहे हैं ना हम टियारेस के खिलाफ है ना हम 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 कमीडिये के खिलाफि नहींगे, ना कभी थे ना कभी रहेंगे, हम heirs से बस यही मतालिबा कर रहे हैं हमारी BRS पार्टी से, क्योंकि हम खुद इससे जुड़े वे हम आगे भी, हम पिछले वक्ष़नी भी काम करें अगर हमारे काम सही होंगे तो आद मुसल्मानों को हुकुमत के तरफ से कोई चीज मेरे भी नहीं मिली हम सुब इस बास से बाखो भी वाकिफ हैं पिछले नौ सालों से हुकुमत में हुकुमत टियारेज बियारेज से मुसल्मानों को मैने इसको कोई ऐसी चीज नहीं मिली कोई इसकी नहीं मिली लेकिन हमारे कुछ सरकारी मु आप लोग अपने मुफाद के लिए, अपने जो है ना डबल बेडुरूमों के लिए, अपने जो है ना मतलब Keep के लिए कावम को भिलया रहे आप लोग का सउधा कर रहे हैं। आपको ये हाग किसीने नहीं दिया कि आप उस मुगाम पर शादी खाना बनाएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए जो सन 2000 में इफ्टिता अमल में आया था ताकि जिले के पस्मांदा और मुसल्मानों की शादियां और उनके मीटिंग्स के लिए एक हाल मुनखित किया जाए जिसमें वो लोग हम तमाम बैट कर अपने कोई भी अगर प्रोग्राम सो तो यहां पर कर सकें जिसके लिए शाहर के बीचों बीच हाजी अब्दुलगफार पिट्रॉल पंप जो है उसके एकदम पीछे हिस्से में ये एक हजार गस जमीन अलॉट की गई थी अफसूस के वो हम उसको सही इस्तेमाल ने कर सके जिसकी वज़े से वो आज वीरान और बहुती खस्ता हालत में पड़ेवा है फिर अफसूस के एक अच्छा शादी खाना बनाने की नियस से एक महबूब नगर में एक शादी खाना बनाने का इरादा किये हैं लेकिन अफसूस के एक ऐसी जगे पे वो शादी खाना बनाया जा रहा है जो शहर के एक दम बिल्कुल बाहर यानि इदगा वफ रह्मानिया जो शहर से बाहर है उसकी जमीन पर शादी खाना तामीर किया जा रहा है जिसका शहर के तमाम महभूब नगर के मुसल्मानों में और तंजीमों में और दानिश्वरों में बहुती गम और गुसा है और तमाम लोग ये चाहरे हैं कि मिनिश्टर साब की जो खुआश है एक अच्छा सा शादी खाना बने वो शहर के बीचों बीच इस इमारत को फिर से तोड़कर एक अच्छा शादी खाना खुबसूरत बनाया जाए ताके शहर के खल्ब में भी रहे और लोगों को फाइदा भी हो और तमाम लोगों की गुजारिश भी है हकुमते मौजूदा हकुमत से ते इस शादी खाने को वक्फ रह्मानिया की जमीन से हटा कर शहर के खल्ब में मौजूद उर्दु खार शादी खाना जो आलरड़ी हमारी एक हजार के जमीन है यहां पर बनाया जाए ताके तमाम लोगों को फाइदा भी हो और शर्य इतिबार से एक बार जब जब जमीन मस्जित या इदगा के लिए अलौट की जाती है तो उस पर कोई और चीज नहीं बनाई जाती हम इस तरह से बनाकर दूसरे लोगों के लिए रास्ते फराहम ना करें मस्तख्बिल के हालात को मदे नज़र रखें अगर एक बार हम इस तरह से जमीने अगर कोई और काम के लिए गड़ देना शुरू कर दें तो मस्तख्बिल के लिए ये नज़ीर भी बन सकती है लहाद हम को चाहिए कि वक्त की नजाकत को समझते हुए इस शादी खाने को वक्फ रहमानिया से मुन्तखिल करके खल्ब शहर के बीच में जो आईबी की जमीन है हाजी गफार प्रेटल पाम के पीछे वहाँ पर मुन्तखिल किया जाए उम्मित करते हैं कि मिनिश्टर साब ये आवाम की रिक्वेश्ट को भी सुनेंगे बात भी ये है कि जो कम्यूनिटी हॉल जर्नल के नाम से जो इदगा वक्फ रहमानिया पर बनायाने की जो कोशिश की जा रही थी उसके मुतालग क्योंकि वो तो जो परमीशन दी गई या इंतिजामिया जिस तरीखे से भी उसको इजादत दिया है क्योंकि मह्भू नगर एक बड़ा जला है मुसल्मानों की कافी बड़ी तेदाद है क्योंकि दानिश वराण ऐब बनाया दिया हुआ आ थे उसकी महैंगा है और इस कम्यूनिटी हाल को मुंतखिल करके यहां पे खल्ब शहर में बनाने के लिए एक पुर्जोर नुमाइंदे की जाएंगी लाहे अमल तर्तीब दिया जाएगा जिसके लिए तमाम महभूब नगर के जिमेदारान, उल्मा और मशायखीन, मौजजीजीन और दर्दमंदा मिलत से गुजारिश करता हूँ कि जब भी आपको इसके इतला, मुखाम और वक्त दिया जाएगा आप जरूर इस कारे खेर में तश्रीफ लाएं महभूब नगर के पूरे भाया, मेरे मुसल्मान भाया, जो खावम और मिलत का जजबा रखते हैं, मेरे को फोना करके वो लोग मेरे को साथ दिये हैं, अल्हम्दिल्ला मेरा यही मुतालबला है, कि वहां से शादी खाना फौरी यह उर्दू घर में ट्रांसफर हो जाए, य लीगल एर भी हम इसको जाने वाले है, शुरू में क्या है, या बल्दिया को जाने के बाद बल्दिया में कमिशनर साब से मिलके उनको भी एक लेटर देने वाले हैं, और दूसरा क्या है क्योंकि बल्दिया से हो रहा काम यह, तो क्या है, वहां एक लेटर देने वाले है, बोड चेर्मेन साब मसी उल्ला साब को भी एक लेटर देने वाले हम लोग हम लीगली फेस करने वाले इसको और फिछे अटने वाले नहीं हैं चाहे आप जहां भी बुलाएं नाजरीन आप हमारे तमाम प्रोग्रामों का मुशाइदा यूट्यूब, फेस्बुक और इंस्टाग्राम पर भी कर सकते हैं अगर आप हमारा प्रोग्राम यूट्यूब पर देख रहे हैं तो मेट्रो न्यूस अपडेट्स को सब्सक्राइब करना ना भूले और हमारे आप हमारे वेख रहे हैं यूटम कर दो मेट बिंक पर रहे हैं एक हमारे यूटब, पर पहे दो जबिशधाrires देख व्राम हमारे जूटर के अपकरा से वशले वेर वे करना लम्हां वे दो हमारे को जो ना वे हमारे कृट्यू ह्